कक्षा सात के विद्यार्थियों, आज आपको संस्कृत विषय के अंतर्गत पाठ छः सुवचनानि पढ़ाया जाएगा। इसके दो श्लोक आपको पहले के वीडियो में पढ़ाए जा चुके हैं, आज उसके आगे से आपको पढ़ाया जाएगा। तो श्लोक है, आरंभ गुरवी क्षैणी क्रमेण, आरंभ गुरवी क्षैणी क्रमेण, लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्, लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्, दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, छायेव मैत्री खल सज्जनानां, छायेव मैत्री खल सज्जनानां। आरंभ गुरवी क्षैणी क्रमेण, आरंभ गुरवी क्षैणी क्रमेण, लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्, लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्, दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, छायेव मैत्री खल सज्जनानां, छायेव मैत्री खल सज्जनानां। आरंभ गुरवी क्षैणी क्रमेण, लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्, दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, छायेव मैत्री खल सज्जनानां। खल सज्जनानां, खलानां सज्जनानां, खलानां मैत्री, दुर्जनों की मित्रता, दिनस्य पूर्वार्ध, दिन के पूर्वार्ध में रहने वाली छाया इव, छाया के समान, आरंभ गुरुवी, प्रारंभ में अधिक, क्षैणी क्रमेण, और फिर धीरे धीरे जाने वाली होती है, धीरे धीरे कम होने वाली होती है। दुर्जनों की मित्रता दिन के पूर्वार्ध में रहने वाली छाया की तरह प्रारंभ में अधिक और फिर धीरे धीरे कम होने वाली होती है। सज्जनानां मैत्री, सज्जनों की मित्रता, दिनस्य परार्ध, दिन के उत्तरार्ध में रहने वाली छाया की तरह पुरा लघ्वी, पहले कम और बाद में, और बाद में उत्तरोत्तर बढ़ने वाली होती है।
एक बार पुनः इसका अर्थ देखते हैं। दुर्जनों की मित्रता दिन के पूर्वार्ध में रहने वाली छाया की तरह प्रारंभ में अधिक और फिर धीरे धीरे कम होती जाती है तथा सज्जनों की मित्रता दिन के उत्तरार्ध में रहने वाली छाया की तरह पहले कम और फिर उत्तरोत्तर बढ़ने वाली होती है। अगला श्लोक, ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः। ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः। ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति। ये साम न विद्या न तपो न दानम। जिन लोगों के पास न तो विद्या है, न तप है, न दान की प्रवृत्ति है, न किसी प्रकार का ज्ञान है, न शील है, न कोई विशेष गुण है, न धर्म के प्रति आस्था है। ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता। वे लोग इस मृत्युलोक में पृथ्वी पर भार स्वरूप हैं। मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति, और मनुष्य के रूप में पशुओं की तरह विचरण कर रहे हैं। एक बार फिर से इसका अर्थ देखते हैं। ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः। जिन लोगों के पास न तो विद्या है, न तप है, न दान की प्रवृत्ति है, न ज्ञान है, न शील है, न कोई विशिष्ट गुण है, न धर्म के प्रति आस्था है, वे लोग इस मृत्युलोक में पृथ्वी पर भार स्वरूप हैं और मनुष्य के रूप में पशुओं की तरह विचरण कर रहे हैं। तो आज बस इतना ही। धन्यवाद।